नमस्कार साथियों, आज हम बात करने वाले हैं किसी संख्या का वर्ग ज्ञात करना। तो साथियों, आज मैं यहाँ पर आपको एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन विधियों के बारे में बताने वाला हूँ, जिसकी सहायता से आप किसी भी संख्या का वर्ग ज्ञात कर पाएंगे, वो भी बहुत कम समय में। तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं। तो किसी भी संख्या का वर्ग ज्ञात करने से पहले साथियों मैं आपको ये बता दूं कि वर्ग होते क्या हैं। जैसे कि मुझे किसी संख्या का वर्ग ज्ञात करने के लिए कहा गया, तो इसका मतलब ये होता है कि उस संख्या का उसी संख्या से दो बार करते हैं गुणा, और जो गुणनफल प्राप्त होता है वो संख्या का वर्ग कहलाता है। जैसे कि मैंने कहा कि मुझे दो का वर्ग निकालना है, तो इसका मतलब होता है कि इसको लिखूंगा दो की घात दो। क्या लिखूंगा? दो की घात दो। अब इसका मतलब होता है कि दो का दो से ही करना है दो बार गुणा, ये हो जाएगा दो गुणा दो। मैंने जो कहा वो लिख दिया, दो का दो से गुणा कर दिया कितने बार? दो बार, तो ये हो जाएगा दो एकम दो और दो दूनी चार। इसी प्रकार से और देखें हम, जैसे कि कहा गया कि तीन का वर्ग ज्ञात कीजिए, तो ये हो जाएगा तीन की घात दो बराबर। अब इसका मतलब क्या होगा कि तीन का दो बार करना है गुणा, किससे? तीन से ही गुणा करना है, तो ये हो जाएगा तीन गुणा तीन बराबर आ जाएगा नौ। इसी प्रकार से मुझे कहा गया है कि पांच का वर्ग ज्ञात कीजिए, और इसका मतलब क्या होता है कि पांच का हम पांच से ही करेंगे गुणा, कितने बार? दो बार गुणा करेंगे, तो ये हो जाएगा पांच गुणा पांच बराबर आ जाएगा पच्चीस। ये तो बात हुई छोटी छोटी संख्याओं की जिसका पहाड़ा हमें याद है। अगर मैं आप लोगों से पूछ लूं कि पंचानवे की घात दो का वर्ग बताइए, पंचानवे की घात दो को हल कीजिए, तब हम इसको कैसे हल करेंगे? अब हम सीखने वाले हैं बहुत आसान आसान विधियों की सहायता से। तो सबसे पहले जो हमारी विधि है वो है एकाधिकेन पूर्वेण विधि। अब हम ekaadhikenapoorvenamethod की सहायता से किसी संख्या का वर्ग ज्ञात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि ekaadhikenapoorvenamethod की शर्त क्या कहती है। तो जिन संख्याओं की इकाई पांच हो, याद रखना यहां पर एक शर्त दे दी गई है आपको कि जिन संख्याओं की इकाई में पांच हो उसी संख्याओं का ही वर्ग इस विधि की सहायता से हम ज्ञात कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहां पर एक एग्जाम्पल लिया आप लोगों को कि एक सौ पंद्रह की घात दो को हल कीजिए। अब हम इसको कैसे हल करेंगे, तो आइए साथियों इसको हल करते हैं। तो इसको हल करने के लिए तो सबसे पहली बात तो मैं इसको दो भागों में बांट देता हूं कुछ इस प्रकार से, ठीक है। अब देखिए, अब हम इसको हल करने वाले हैं, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ हल। हमें क्या ज्ञात करना है भाई? हमें ज्ञात करना है एक सौ पंद्रह की घात दो, ये हमें ज्ञात करना है। तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ? मैंने अब भी आपको बताया था वर्ग का मतलब कि उस संख्या का उसी संख्या से हम दो बार करते हैं गुणा। यहाँ पर हो जाएगा एक सौ पंद्रह का एक सौ पंद्रह से ही हम दो बार करने वाले हैं गुणा, ये लिखा जाएगा एक सौ पंद्रह गुणा एक सौ पंद्रह। हमें इसका वर्ग ज्ञात करना है ekaadhikenapoorvenamethod की सहायता से। इसमें हम ekaadhikenapoorvenamethod लगा सकते हैं, क्यों? क्योंकि इसके इकाइयों में पांच है, इन ये पहली संख्या है और ये दूसरी संख्या है, इसके इकाई में क्या है? पांच पांच है। तब हम इसको ekaadhikenapoorvenamethod की सहायता से बहुत आसानी से हल करने वाले हैं। देखिए इसको ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं वो आप अच्छे से देखिए। अब तो यहाँ पर देखिए उत्तर का हमें दो भाग प्राप्त होने वाला है, उत्तर का हमें यहाँ पर दो भाग प्राप्त होता है। तो उत्तर का बायां भाग मैं पहले ज्ञात करूंगा, इधर ये हो जाएगा उत्तर का बायां भाग और उधर मेरा हो जाएगा उत्तर का दायां भाग, उत्तर का दायां भाग। इस प्रकार से आपको इसको हल करना है, लिखना है। तो देखिए साथियों, अब उत्तर का बायां भाग हम कैसे ज्ञात करेंगे, उत्तर का हम बायां भाग कैसे ज्ञात करेंगे वो मैं यहाँ पर आपके लिए लिखने वाला हूँ। मैं यहाँ पर लिख दिया दहाई, क्या लिख दिया दहाई, और यहाँ पर लिख रहा हूँ गुणा में दहाई का एकाधिकेन, दहाई का एकाधिकेन हमने सूत्र लगा दिया। कौन सा सूत्र है? ekaadhikenapoorvenamethod, एकाधिकेन, ठीक है। ये तो हो गया उत्तर का दायां भाग, सॉरी उत्तर का बायां भाग। अब उत्तर का दायां भाग हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहां पर मैं लिखूंगा इकाइयों का गुणा, इकाइयों का गुणा, ठीक है साथियों। अब देखिए अब आगे क्या होगा, तो देखिए दहाई और दहाई का एकाधिकेन, हमें दो संख्या मिल गई यहाँ पर 115 और 115। तब हमें कौन से दहाई को लेना है, तो अब हमें कौन से दहाई को लेना है, तो दहाई का एकाधिकेन, एक ekaadhikenapoorvenamethod, आप इसको देखिए ekaadhikenapoorvenamethod यानी कि पूर्व की संख्या का, पूर्व की संख्या का हमें लेना है। तो पूर्व की संख्या यहाँ पर है 115 और पूर्व की संख्या का दहाई एकाधिकेन, तो ये हमारा हो जाएगा इकाई। क्या हो जाएगा साथियों, पांच हमारा हो जाएगा इकाई। अब जो शेष बच जाता है उसको हम दहाई की जगह रखते हैं। किसकी जगह रखेंगे, दहाई की जगह। तो जो 11 बच गया है उस 11 को हम दहाई की जगह रखेंगे, यहाँ पर आ जाएगा दहाई की जगह 11, कुछ इस प्रकार से। गुणा है तो गुणा का चिन्ह। अब दहाई का एकाधिकेन, तो ये है दहाई 11 है और 11 का एकाधिकेन 11 में हम एक जोड़ेंगे तब ये हो जाएगा 12। कितना हो जाएगा भाई, 12 हो जाएगा। अब यहाँ पर है उत्तर का दायां भाग, उत्तर का दायां भाग हम कैसे ज्ञात करेंगे, इकाइयों का गुणा। यहाँ पर है इकाई 5 और यहाँ पर है इकाई 5, और 5 और 5 का जब हम गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा 25। क्या हो जाएगा साथियों, 25 हो जाएगा। हमने अपने उत्तर पता कर लिया। देखिए अब हम अपने उत्तर को कैसे लिखने वाले हैं। तो सबसे पहली बात, 11 और 12 का हम जब गुणा करते हैं तो ये हो जाता है 132। कितना होता है भाई, 132 होता है, और ये होता है 25। मैंने दोनों को एक साथ लिख दिया, मैंने दोनों को एक साथ लिख दिया, और यही मेरा होता है आंसर। यही मेरा क्या होता है साथियों, आंसर होता है। अगली लाइन में हम अपने उत्तर को जमा कर लिख देते हैं। क्या हो जाएगा, अतः ये हो जाएगा 115 की घात 2 बराबर कितना आ गया, ये आ गया 13,225। ये हमारा हो जाएगा आंसर। तो देखिए साथियों, हम कैसे बड़ी से बड़ी संख्या का जिसके इकाई अंक में 5 होंगे उसको हम आसानी से वर्ग ज्ञात कर सकते हैं ekaadhikenapoorvenamethod की सहायता से। अब देखिए साथियों, अगली जो हमारी विधि क्या है उसको हम देखने वाले हैं। तो अगली जो हमारी विधि है आनुरूपयेणविधि। हम किसी भी संख्या का आनुरूपयेणविधि की सहायता से कैसे वर्ग ज्ञात कर सकते हैं अब हम सीखने वाले हैं। तो देखिए साथियों, यहाँ पर कहा गया है इस विधि का प्रयोग साधारणतः दो अंकों की संख्या के वर्ग के लिए किया जाता है। आपको याद रखना है कि इस विधि का जो प्रयोग है केवल दो अंकों की संख्या के वर्ग के लिए ज्ञात किया जा सकता है। तो हमें यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है, उदाहरण दिया गया है कि बयानबे की घात दो को हल कीजिए। हम यहाँ पर ekaadhikenapoorvenamethod नहीं लगा सकते क्योंकि इसके इकाई में पांच अंक नहीं है। अगर पांच रहता तब हम इसको ekaadhikenapoorvenamethod की सहायता से बहुत आसानी से हल कर सकते थे। तब हम इसको कैसे हल करेंगे, तो देखिए मैं यहाँ पर इसको हल करने वाला हूँ। तो सबसे हम पहले हम यहाँ पर लिखेंगे हल। हमें जो क्या दिया गया है उसको उतार लेते हैं। हमें दिया गया है बयानबे की घात दो और इसका मतलब होता है घात में दो है, इसका मतलब होता है कि बयानबे का हमें बयानबे से ही गुणा करना है। कितने बार, दो बार गुणा करते हैं वर्ग में। ये चीज आपको याद रखना है। अब देखिए, अब देखिए इसका मतलब क्या होता है। मैं यहाँ पर आपको आनुरूपयेणविधि की सहायता से वर्ग ज्ञात करना सिखा रहा हूँ। तब आपको, आपको एक सर्वसमिका याद होगा जो आप कक्षा पांचवी छठवीं से पढ़ते आ रहे होंगे। ये क्या होता है, ए धन बी की घात दो। इसका सूत्र क्या होता है, ये होता है ए स्क्वायर धन दो ए बी धन बी स्क्वायर। ये बस फार्मूला, ये सर्वसमिका बस आपको याद रखना है और फिर आप आसानी से बयानबे की घात दो का हल उत्तर ज्ञात कर पाएंगे। तो देखिए साथियों, यहाँ पर है ए स्क्वायर, फिर है दो ए बी धन बी स्क्वायर। अब इन तीनों चीज़ों को मुझे मान ज्ञात करना है। तब मैं ए का मान क्या रखूं, बी का मान क्या रखूं, ये प्रश्न उठता है। तब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ए की जगह हमारी जो पहली संख्या है वो है नौ, उसको हम ए की जगह रखेंगे और दूसरी संख्या जो दो है उसको हम बी की जगह रखेंगे। तब हमें यहाँ पर ए और बी का मान बहुत आसानी से मिल गया। ए हमें मिल गया नौ और बी हमें मिल गया दो। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ए बराबर, चूंकि ए बराबर हमें मिल गया है नौ और बी बराबर हमें मिल गया साथियों ये कितना मिल गया भाई, ये हमें मिल गया है दो। तब हम यहाँ पर हमें तीन चीज़ों का मान ज्ञात करना है, ए स्क्वायर और दो ए बी और बी स्क्वायर का मान ज्ञात करना है। मैं क्या करूंगा, पहले ए स्क्वायर का मान ज्ञात करता हूं। तो चलिए साथियों बारी बारी से मान ज्ञात करते हैं। तो देखिए ये हो जाएगा ए स्क्वायर मतलब कि ए की घात दो। अब ए की घात दो, ए, ए का मान हमें दिया गया है नौ। क्या दिया गया साथियों, नौ दिया गया है। अब इसके घात में है दो, तो मैंने घात लग, में लगा दिया दो। अब मैंने आपको बताया है कि घात में अगर दो है, वर्ग है, तो उसका मतलब क्या होता है कि उस संख्या का उसी संख्या से हम करते हैं दो बार गुणा। यहाँ पर हो जाएगा नौ का गुणा होगा नौ से कितने बार, दो बार गुणा होगा। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नौ निया इक्यासी। क्या आ गया भाई, इक्यासी आ गया, कुछ इस प्रकार से। अब आगे देखिए हमें निकालना है दो ए बी का मान। तो यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू ए बी बराबर टू, टू का मान हमने उतार दिया, दो की जगह दो। अब यहाँ पर ए, ए का मान हमें यहाँ पर मिला है नौ मिला है, तो मैंने लिख दिया दो गुणा नौ। बी, बी का मान हमें मिला यहाँ पर साथियों दो मिला है। इन तीनों को हम कर देते हैं गुणा। तो देखिए यहाँ पर देखिए दो का गुणा होगा किससे होगा, दो का गुणा होगा नौ से, तो ये हो जाएगा अट्ठारह, और अट्ठारह का गुणा जब होगा दो से तो ये हो जाएगा छत्तीस। कुछ इस प्रकार से हमने दो ए बी का मान भी ज्ञात कर लिया। अब अगला, अगला हमें दिया गया है बी स्क्वायर। अब हम बी स्क्वायर का मान ज्ञात करने वाले हैं। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बी स्क्वायर मतलब कि बी की घात दो बराबर बी का मान हमें दिया गया साथियों, ये दिया गया है दो, अब इसके घात में है दो, तो मैंने घात में दो लिख दिया। अब इसका क्या मतलब होता है कि दो का दो से ही करना है गुणा, कितने बार, दो बार, तो ये हो जाएगा दो गुना दो बराबर चार। हमने इन तीनों चीजों का मान ज्ञात कर लिया, ए स्क्वायर का मान ज्ञात कर लिया, दो ए बी का मान ज्ञात कर लिया और बी स्क्वायर का मान भी ज्ञात कर लिया। अब अंतिम लाइन में हम अपने उत्तर को लिखेंगे। तो देखिए अब ये कैसे लिखाएगा, ये कैसे लिखाएगा वो आप देखिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इकाई की तरफ से शुरू करेंगे। यहां पर है बी स्क्वायर, क्या है बी स्क्वायर, मैं इकाई की तरफ से शुरू करूंगा और बी स्क्वायर का मान हमने निकाला हुआ यहाँ पर चार, क्या निकाला साथियों, चार निकाला, मैंने चार को लिख दिया। इसके बाद देखिए, इसके बाद देखिए यहाँ पर टू ए बी का मान निकालना है हमें, हमें टू ए बी का मान मिला है, कितना मिला है, छत्तीस मिला है। क्या मिला साथियों, छत्तीस मिला है। तो ध्यान रखना है आपको छत्तीस को नहीं लिखना है, केवल इकाई के अंक को लिखना है। छत्तीस में इकाई का अंक है यहाँ पर छह, मैंने छह को लिख दिया। अब यहाँ पर बच गया तीन और वो तीन जाएगा हासिल में, तो ये लिखा जाएगा किसके साथ में लिखा जाएगा, ये इक्यासी के साथ में जुड़ जाएगा, इक्यासी के साथ में जुड़ जाएगा। तो इक्यासी और तीन, इक्यासी और तीन यहाँ पर आ जाएगा साथियों चौरासी, क्या आ जाएगा, चौरासी आ जाएगा। तब हमने यहाँ पर बयानबे की घात दो का आंसर पता कर लिया, ये कितना आया आठ हजार चार सौ चौंसठ। इस प्रकार से साथियों बहुत कम समय में आपको आनुरूपण विधि की सहायता से इसका हल ज्ञात कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर निकाल लिया बयानबे की घात दो बराबर आया है आठ हजार चार सौ चौंसठ। देखिए ये कितना इजी है, बहुत कम समय में हम इसको आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। इससे भी कम समय लगेगा अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तब। अब हम अंतिम विधि के बारे में बात करने वाले हैं, जो है हमारा यावत उनम यावत उनम तावत उनी कृत्य वर्गम च योजयेतसूत्र से। इसको हम योजयेतसूत्र के नाम से ही भी जानते हैं। अब इसकी सहायता से देखिए हम कैसे बहुत कम समय में और बहुत आसानी से किसी संख्या का वर्ग ज्ञात करने वाले हैं। तो देखिए पहले जो ये क्या कहता है उसको हम पढ़ लेते हैं। तो इस विधि में जिस संख्या का वर्ग ज्ञात करना हो उसका आधार से विचलन, यहाँ पर देखिए दो चीजें लिख दी गई है, आधार से विचलन, ये दोनों चीजों का हम मान ज्ञात करने वाले हैं। मैं यहाँ पर आपको समझाऊंगा कि हम आधार कैसे ज्ञात करते हैं, विचलन कैसे ज्ञात करते हैं। देखिए आधार से विचलन ज्ञात कर कर लेते हैं। विचलन कम हो तो, विचलन कम हो तो उतना संख्या में घटा देने पर तथा अधिक है तो संख्या में उतना जोड़ देने पर उत्तर का बायां भाग हमें मिल जाता है। फिर विचलन का वर्ग दाएं तरफ रख देने पर हल पूर्ण हो जाता है। यहाँ पर या एक चीज आपको याद रखना है, इसके लिए इन पूरी बातों के लिए एक फार्मूला आपको याद रखना है, वो क्या है मैं आपको लिख देता हूँ। जैसे कि मुझे कहा गया कि किसी संख्या का वर्ग ज्ञात करना है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया संख्या की घात दो। मैं क्या करूंगा, यहाँ पर रखूंगा अपनी संख्या को और वहां पर लगा दूंगा वर्ग। तो देखिए इन पूरी बातों को मैं एकदम शॉर्ट में लिखने वाला हूं। इन पूरी बातों को उसने कहा क्या है, तो मुझे किसी संख्या का वर्ग ज्ञात करना है, तो मैं इसका वर्ग कैसे ज्ञात करूंगा। सबसे पहले यहां पर लिखूंगा अपनी संख्या को, क्या करूंगा, अपनी संख्या को लिखूंगा। अब यदि, अब यदि विचलन का मान यदि अधिक होगा तो मैं धन चिन्ह के साथ लिखूंगा, और विचलन का मान कम होगा तो ऋण चिन्ह के साथ लिखूंगा, और यहाँ पर आ जाएगा मेरा विचलन। मैंने यहाँ पर विचलन को लिख दिया। ठीक है साथियों, हमें मिल गया उत्तर का बायां भाग, हमें उत्तर का बायां भाग मिल गया। कुछ इस प्रकार से आपको उत्तर का बायां भाग ज्ञात कर लेना है। मैंने यहाँ पर उस फार्मूले को लिख दिया, उत्तर का बायां भाग। अब इधर हम निकालने वाले हैं उत्तर का दायां भाग। अब देखिए हम उत्तर का दायां भाग कैसे निकालते हैं साथियों, तो यहाँ पर देखिए मैंने लिख दिया उत्तर का दायां भाग। हमें क्या कहा गया है, विचलन का वर्ग दाएं तरफ रख देने पर हल पूर्ण हो जाता है। तो उत्तर का दायां भाग में आएगा विचलन का वर्ग, यहां पर हो जाएगा विचलन का वर्ग। इन दोनों को हम एक साथ लिख देंगे, बाएं भाग और दाएं भाग को, तो हमारा जो हल है वो पूर्ण हो जाएगा। अब हम इसको प्रश्न की सहायता से ज्यादा अच्छे तरीके से समझते हैं। जैसे कि यहाँ पर कहा गया है उदाहरण नंबर में कि नौ सौ छियानवे की घात दो को हल कीजिए, मतलब कि नौ सौ छियानवे का हमें वर्ग ज्ञात करना है। तो देखिए साथियों अब हम इसको कैसे हल करेंगे, तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख देते हैं हल। हल लिखने के बाद क्या करेंगे, हमें जो दिया गया है उसको हम उतार लेते हैं। ये दिया गया है नौ सौ छियानवे की घात दो, और इसका मतलब मैं बार बार आपको बता चुका हूं कि उस संख्या का उसी संख्या से हम दो बार करते हैं गुणा, तो ये हो जाएगा नौ सौ छियानवे गुणा नौ सौ छियानवे। इतना काम आपको कर लेना है। अब देखिए अब आगे हम क्या करेंगे, अब आगे हम या, क्या करने वाले हैं वो देखिए। यहाँ पर देखिए जो फार्मूला लिखा था उस फार्मूले को मैं वापस से लिखने वाला हूँ। ये क्या है, संख्या की घात दो। मुझे क्या ज्ञात करना है, मुझे ज्ञात करना है संख्या का वर्ग ज्ञात करना है। उस फार्मूला को मैं वापस से लिख रहा हूं, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया संख्या की घात दो बराबर। इसके बाद क्या था, ये था संख्या, क्या था साथियों, संख्या था, तो मैंने संख्या को उतार दिया। यदि विचलन का मान अधिक होता है तब हम धन चिन्ह के साथ लेते हैं और यहाँ पर हो जाएगा विचलन, क्या हो जाएगा विचलन। और यदि विचलन का मान कम होता है तब हम यहाँ पर ऋण का चिन्ह लगाते हैं, हमें उत्तर का जो है वो बायां भाग मिल जाता है इससे। अब उत्तर का दायां भाग, दायां भाग हम कैसे ज्ञात करते हैं, तो विचलन का हम करते हैं वर्ग, विचलन का हम करते हैं वर्ग और हमें उत्तर का दायां भाग आसानी से मिल जाता है।
विचलन का वर्ग। ठीक है, अब आगे, अब आगे देखिए, यहाँ पर हमें निकालना है विचलन का मान। विचलन का मान हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो विचलन का मान हम सीधा ज्ञात नहीं कर सकते, इसके लिए पहले आपको आधार को जानना होगा। ये आधार क्या होते हैं, आधार की सहायता से ही आप विचलन को पता कर सकते हैं। तो देखिए साथियों, हम क्या करते हैं, गिनते हैं तो क्या कैसे गिनते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, फिर दस हजार, फिर लाख, दस लाख, कुछ इस प्रकार से गिनते हैं। तो आपको इकाई को छोड़ देना है, इकाई के बाद आता है दस, सॉरी दहाई, इकाई फिर दहाई, दहाई में हमने लिया यहाँ पर दस को, फिर सैकड़ा, सैकड़ा में आता है सौ, फिर आता है हजार, फिर यहाँ पर हजार में आ जाएगा एक हजार, फिर क्या आता है साथियों, फिर आता है दस हजार, क्या आता है, दस हजार आता है, कुछ इस प्रकार से। फिर आता है एक लाख, फिर क्या आता है, एक लाख आता है। देखिए तो इन्हीं को हम कहते हैं आधार। ये चलते रहेगा, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, अरब, दस अरब, ये सभी के सभी हमारे आधार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं साथियों, आधार कहलाते हैं। आपको याद रखना, इसको आधार कहते हैं। हमने आधार को समझ लिया कि आधार किसे कहते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक चीज और बता दूं कि दस और सौ, दस और सौ के बीच में यहाँ पर जितनी भी संख्या है जिसके इकाई अंक में शून्य हो, दस और सौ के बीच में ऐसी संख्या जिसके इकाई अंक में शून्य हो, उसे हम उप आधार कहते हैं। क्या कहते हैं साथियों, उप आधार कहते हैं। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछे जाते हैं कि आधार किसे कहते हैं और उप आधार कहते हैं किसे कहते हैं। मैंने दोनों का मतलब आपको बता दिया। तो देखिए दस और सौ के बीच में संख्या आएगी बीस, संख्या आएगी क्या बीस, जिसके इकाई अंक में क्या है, शून्य है, तो ये हमारा कहला जाएगा उप आधार। इसी प्रकार से तीस भी आएगा, चालीस भी आएगा, पचास भी आएगा, साठ भी आएगा, सत्तर भी आएगा, अस्सी भी आएगा और नब्बे भी आएगा, जो दस और सौ के बीच में स्थित है और उसके इकाई अंक में क्या है, शून्य है, इसको हम कहेंगे उप आधार। कुछ इसी प्रकार से सौ और एक हजार के बीच में भी वही बात लागू होगी कि सौ और एक हजार के बीच में ऐसी संख्या जिसके इकाई अंक में शून्य हो उसे हम कहेंगे उप आधार। क्या कहेंगे साथियों, उप आधार कहेंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको आधार और उप आधार का मतलब समझा दिया। तो यहाँ पर देखिए साथियों, हम यहाँ पर निकालने वाले थे आधार का मान। तो देखिए हम आधार का मान कैसे ज्ञात करेंगे, तो हमारे पास इतने सारे आधार अब मिल गए हैं। तो देखिए हमें निकालना है नौ सौ छियानवे का आधार। तो देखिए साथियों, क्या मैं दस यहाँ पर रख सकता हूँ, क्या मैं दस रखूं आधार में? अगर मैं दस को रखूंगा आधार की जगह तो नौ सौ छियानवे और दस में बहुत अंतराल हो जाएगा, बहुत गैप हो जाएगा। तब मैं नौ सौ छियानवे के लिए आधार का मान दस तो नहीं रखूंगा। अब यदि देखिए नौ सौ छियानवे के लिए अगर मैं आधार लूँ सौ, तब भी इसके जो अंतर है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। यदि मैं नौ सौ छियानवे के लिए आधार में रखूं एक हज़ार, तब ये इसमें जो अंतर है वो कम हो जा, कम हो जाएगा, केवल चार का अंतर कम हो जाएगा। तब मैं कहूँगा कि नौ सौ छियानवे के लिए आधार हो जाएगा एक हज़ार, तो यहाँ पर आ जाएगा एक हज़ार।
आपको पास वाली संख्या को ढूंढना है। आधार में समीप वाले संख्या को ही लेना आधार के रूप में, 10 या फिर 100 या फिर यहाँ पर 10,000 को हम नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि 1000 जो है वो नौ सौ छियानवे के समीप है, तब हमारे लिए नौ सौ छियानवे के लिए आधार हो जाएगा 1000। हमने आधार ज्ञात करना बहुत आसानी से सीख लिया। आधार की सहायता से हम विचलन ज्ञात करते हैं। देखिए ये कैसे, आधार की सहायता से ही हम विचलन को ज्ञात करते हैं। तो देखिए साथियों, अब मैं विचलन को ज्ञात करने वाला हूं। तो देखिए हम विचलन का मान कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो विचलन ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमें संख्या दी गई है और जो हमने आधार निकाला है, इन दोनों को हम देखेंगे। जो हमें संख्या दी गई है अगर वो आधार से कम है या फिर ज्यादा है, उसको हम देखने वाले हैं। तो देखिए नौ सौ छियानवे जो है वो एक हजार से क्या चार कम है, तो यहाँ पर विचलन की जगह लिखा जाएगा चार। क्या लिखा जाएगा साथियों? चार लिखा जाएगा। मैंने विचलन का मान बहुत आसानी से बहुत कम समय में ज्ञात कर लिया। कैसे ज्ञात किया? जो हमें संख्या दी गई थी नौ सौ छियानवे, वो एक हजार हमारे जो आधार थे उससे चार कम है। हमने विचलन का मान पता कर लिया, ये आ गया चार। अब देखिए हमने यहाँ पर विचलन का मान ज्ञात कर लिया है, तब हम किसी भी संख्या का वर्ग ज्ञात कर सकते हैं इस वाले फार्मूले से, जिसे हम योजयेतsutra भी कहते हैं। तो देखिए साथियों अब आगे क्या हो जाएगा, अब आगे ये क्या हो जाएगा वो आप देखिए। हमें यहाँ पर निकालना था संख्या का वर्ग, तो संख्या हमें संख्या यहाँ पर दी गई थी नौ सौ छियानवे की घात दो, यहाँ पर बराबर, ठीक है। अब यहाँ पर लिखना हमें संख्या को, तो देखिए हमें जो संख्या दी गई थी वो तो है नौ सौ छियानवे, ठीक है, यहाँ तक काम। अब यहाँ पर कहा गया धन और ऋण, यदि विचलन का मान अधिक आता तब मैं यहाँ पर लेता धन, और विचलन का मान यदि कम आएगा तब मैं यहाँ पर लूंगा ऋण का चिन्ह। अब हमें धन लेना है कि ऋण लेना है, ये प्रश्न उठता है। तो देखिए साथियों जो नौ सौ छियानवे है वो एक हजार से कम था, एक हजार से क्या था, कम था, और कम के लिए हम यहाँ पर लेते हैं ऋण का चिन्ह। आपको याद रखना है यदि विचलन का मान अधिक होता तब हम यहाँ पर धन का चिन्ह रखना है, यदि यहाँ पर विचलन का मान कम हो जाए तब हमें विचलन का मान जो है वो ऋणात्मक में रखना है, ऋण के चिन्ह के साथ रखना है। और विचलन का मान हमने यहाँ पर निकाला हुआ चार। ठीक है साथियों, हमें मिल गया उत्तर का बायां भाग, और उत्तर का दायां भाग हम कैसे ज्ञात करते हैं, विचलन का करते हैं हम वर्ग। यहाँ पर है विचलन, तो ये विचलन हो जाएगा चार की घात दो, वर्ग का मतलब होता है घात में लगाते हैं दो, और इसका मतलब होता है कि चार का चार से ही करेंगे गुणा कितने बार, दो बार। अब देखिए साथियों अब आगे क्या हो जाएगा, तो नौ सौ छियानवे में हम चार को घटाएंगे तो ये हो जाएगा नौ सौ बयानवे। क्या हो जाएगा साथियों, नौ सौ बयानवे हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए चार की घात दो का मतलब होता है कि चार का दो से, सॉरी चार का दो बार गुणा किससे, चार से ही, तो ये हो जाएगा चार गुना चार, और चार गुना चार ये हो जाएगा चार चौक सोलह। ठीक है साथियों, अब आगे देखिए, अब आगे देखिए हम अपने उत्तर को लिखने वाले हैं, वो मैं कैसे लिखने वाला हूं वो आप देखिए। अतः ये हो जाएगा नौ सौ छियानवे की घात दो बराबर। हमें बस दोनों को एक साथ लिखना है और वही हमारा हो जाएगा उत्तर। तब हम इकाई के तरफ से शुरू करते हैं, इकाई के तरफ से लिखना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए साथियों, यहाँ पर 16 आया है, विचलन का वर्ग किए हम, जब हमने उत्तर का दायां भाग ज्ञात कर रहे थे तब यहाँ पर 16 आया हुआ है। यहाँ पर आपको एक बात नोटिस करना है, यहाँ पर 16 जो है वो दो अंकों वाली संख्या है। कितने अंकों वाली संख्या है? दो अंकों वाली संख्या है। और जब हमने आधार निकाला था तो आधार में तीन शून्य है। क्या शून्य है? तीन शून्य है। तो यहाँ पर एक बात साफ हो जाती है कि आधार में यदि तीन शून्य है तब यहाँ पर जो है विचलन का जो दायां, सॉरी, जो संख्या है उस संख्या के वर्ग में जो दाएं तरफ रखेंगे वो दाएं तरफ भी तीन अंकों वाली होनी चाहिए, क्योंकि जो आधार में तीन जीरो है तो यहाँ पर जो दाएं भाग के उत्तर है उसमें तीन संख्या होनी चाहिए। सोलह जो है वो दो अंकों वाली संख्या साथियों, इसको हम बनाने वाले हैं तीन अंकों वाली में। तो इसके सामने में मैं अगर जीरो लिख दूंगा तब वापस से हमें सोलह ही मिलेगा। तब यहाँ पर देखिए मैं अपने उत्तर के दाएं भाग में क्या लिखूंगा, ये तो सोलह लिखाएगा ही लिखाएगा। अब इसके साथ मैं शून्य को ले लेता हूं, तब ये तीन अंकों वाली संख्या बन जाएगी। तो इतना काम करना है आपको। यदि आधार का मान सौ रहता, यदि आधार का मान सौ रहता तब हमें केवल दो जीरो मिलता, तब हमें यहाँ पर दो अंकों वाली संख्या चाहिए और सोलह क्या है, दो अंकों वाली ऑलरेडी है ही। और यदि आधार का मान दस होता, आधार का मान दस होता तब हमें यहाँ पर एक अंकों वाली संख्या ही मिलने वाली थी। यही बात आपको ध्यान रखना है कि इधर, इधर जितना भी संख्या दिया, सॉरी, जितना भी शून्य दिया जाए, चार पाँच छः, जितना भी आपको शून्य मिले आधार में, वहां पर यहाँ पर जो है उत्तर के दाएं भाग में उतनी ही संख्या आनी चाहिए। यहाँ पर आधार में तीन शून्य थे तब हमने उत्तर के जो दाएं भाग में है उसको तीन संख्या बना लिए, तीन अंकों वाली संख्या बना लिए। अब इसको हम उतार देते हैं, ये क्या हो जाएगा नौ सौ बयानवे। कुछ इस प्रकार से हमने देखो बहुत कम समय में बहुत आसानी से हमने योजयेतसूत्र के साथ से इतनी बड़ी संख्या का वर्ग ज्ञात कर लिया। तो साथियों ये प्रश्न जो है बहुत प्रैक्टिस करने पर बनता है, ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये जो प्रश्न है उसको आप बहुत कम समय में इसको बना पाएंगे। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।